दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। गाइस आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है। House construction की जो मैं सीरीज़ लेके चल रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप जो बता रहा हूँ मैं, आज उसी पे हमारा चौथा वीडियो है, जिसमें मैं Plinth Beam के बारे में बताऊंगा। काफ़ी क्वेश्चन है इसके बारे में, काफ़ी चीज़ें इसकी बताऊंगा, कितने का स्टील आपको प्रोवाइड करना है, कितने कौन से ग्रेड का कंक्रीट प्रोवाइड करना है Plinth Beam में, क्यों Plinth Beam प्रोवाइड करते हैं। और एक क्वेश्चन आता है कि नीचे जो ब्रिक वर्क आपने देखा होगा Plinth Beam के नीचे, वो प्रोवाइड किया जाता है, वो करना है नहीं करना है वो बताऊंगा। Plinth Beam की हाइट कितनी रखनी है और जो भी बेसिक चीज़ें हैं Plinth Beam के बारे में, क्यों Plinth Beam प्रोवाइड करते हैं, सब मैं आज आपको क्लियर करने वाला हूँ। फोर्थ पार्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। थोड़े दिनों बाद गैप आ गया थोड़ा वीडियोस में, जो हमारे स्टेप बाय स्टेप बेसिक चल रहा था हमारा House की construction का, तो आज चौ, चौथा पार्ट है और अभी मैं जारी रखूँगा, इसकी कंटिन्यूटी रहेगी हमारी वीडियोस में। कुछ जो अभी आपको पता होगा क्या चल रहा है ग्लोबली, कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी इसमें थोड़ा मैं टाइम बिजी था, तो अभी आज से मेरी कंटिन्यूटी रहेगी वीडियोस में। तो स्टार्ट करता हूँ आज का वीडियो Plinth Beam के ऊपर। देखो सबसे पहले क्या है, Plinth Beam हम प्रोवाइड क्यों करते हैं। Plinth Beam प्रोवाइड करने का एक ही फंडा है, क्या होता है, जो भी अगर लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर है या कॉलम का है, तो एक तो ये डिस्ट्रीब्यूट करता है लोड जो भी होगा टोटल, मतलब लोड को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए हम Plinth Beam प्रोवाइड करते हैं। एक ये फंडा है Plinth Beam प्रोवाइड करने का। दूसरा ये है, आपने घर पे देखा होगा दरारें पड़ गई होती हैं, मतलब लाइंस पड़ गई होती हैं, आ, ऐसे ऐसे लगा लो कि क्रैक्स पड़ गए होते हैं, वो किसकी वजह से होते हैं, सेटलमेंट की वजह से। तो जो Plinth Beam है वो प्रोवाइड करने से सेटलमेंट भी कम होती है घर की, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, Plinth Beam हम क्यों प्रोवाइड करते हैं। ये हो गया बेसिक चीज़ें, मैं आगे इसको और अच्छे से क्लियर करूंगा थ्योरेटिकली। अभी देखो दूसरी चीज़ आपको सामने अभी देख रहा होगा, Plinth Beam की हाइट भी दिख रही होगी और कंक्रीट यूज़ की है। तो कंक्रीट का जो Plinth Beam में ग्रेड रखना है आपको, वो एम ट्वेंटी से कम ग्रेड नहीं होना चाहिए Plinth Beam का। हमेशा याद रखना एम ट्वेंटी ग्रेड आपको Plinth Beam में यूज़ करना है। और ग्रेड से अभी मतलब जो अभी Civil Engineering के रिलेटेड नहीं है, मतलब टेक्निकल पर्सन नहीं है, तो एम ट्वेंटी मतलब आपका जो रेशो होनी चाहिए उसकी कंक्रीट की, वो आपकी एक बोरी अगर सीमेंट डालोगे उसमें डेढ़ बोरी आपको सैंड डालनी है और तीन बोरी उसमें कपची या एग्रीगेट डालना है। ये हो गया कंक्रीट का जो आपको ग्रेड यूज़ करना है, ठीक है। दूसरी बात आती है आपकी मतलब Plinth Beam की हाइट कितनी होनी चाहिए, वो डिपेंड होती है आपके वहाँ के पानी के ज़रिए। मतलब आ, देखो जो आपका ग्राउंड लेवल है, नेचुरल ग्राउंड लेवल, वो ऊंचा है नीचा है, इस पर भी डिपेंड होता है। मैं आगे इसको क्लियर करता हूँ थ्योरेटिकल में। और डिपेंड होता है आपको मतलब कितना प्रोवाइड करना है, लेकिन मिनिमम आपको जो Plinth Beam की हाइट प्रोवाइड करनी है वो 400 एम एम प्रोवाइड करनी है, या डेढ़ फुट आपको बोल लो उसको। तो ये आपको मिनिमम प्रोवाइड करनी है। ये हो गया हमारा कंक्रीट का भी हो गया कि हमें जो कौन सा मिनिमम ग्रेड का कंक्रीट यूज़ करना है। दूसरा हो गया हमें हाइट कितनी प्रोवाइड करनी है। तीसरी बात मैं करता हूँ आपको जो स्टील प्रोवाइड करना है उसमें, उसका कितना डाया होना चाहिए, ये मैं आपको क्लियर करता हूँ। देखो ये डिपेंड करता है हमारी बिल्डिंग के साइज़ में, मतलब किस हाई राइज बिल्डिंग है या डुप्लेक्स है या सिंगल स्टोरी बिल्डिंग है, ये उस पर प्रोवाइड मतलब डिपेंड करता है। लेकिन मिनिमम आपको क्या करना है, जो आपका होगा मतलब जो टॉप बार होगा आपका, वो आपको करना है बारह डाया का प्रोवाइड, ठीक है। और जो बॉटम बार होगा वो आप सोलह डाया का प्रोवाइड करना है मिनिमम। मतलब ये हो गया हमारा Plinth Beam के स्टील का डिटेल भी। अभी मैं इसको अच्छे से आपको क्लियर करता हूँ थ्योरेटिकल पार्ट से। आपने देख लिया साइड पे Plinth Beam है क्या, कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं हम। अभी जब मैं थ्योरेटिकल पार्ट करता हूँ, जो क्वेश्चन मैंने स्टार्ट में बताए थे वो क्लियर करूँ
ठीक है। देखो सबसे पहले देखो अभी जो मैं क्वेश्चन बताया था आपको कि ब्रिक वर्क क्यों प्रोवाइड करते हैं, नीचे प्रोवाइड करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, वो मैं आपको क्लियर यहाँ करूंगा। अभी देखा जाए तो ये हमारी हो गई फुटिंग, ठीक है। कोई मतलब अगर प्लान ले लो आप, ये है, ये कॉलम है, ये कॉलम है, ये कॉलम है, ये कॉलम है, तो ये मैं सेक्शन ये दिखा रहा हूं, मतलब ये दो कॉलम आ गए ये, और बीच में नीचे ब्रिक वर्क की है, उसके ऊपर Plinth Beam की है। देखो ये आपने कई जगह देखा होगा, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि हमें ये ब्रिक वर्क करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो वो चीज मैं आपको क्लियर करता हूं। देखो ये ब्रिक वर्क किया जाता है, क्यों किया जाता है, ये किया जाता है हमारे Plinth Beam की हाइट को बढ़ाने के लिए। और हम हाइट बढ़ाते क्यों हैं, कई जगह पे क्या होता है, ये हमारा नेचुरल ग्राउंड लेवल हो गया और जो बाकी का एरिया है वो इससे ऊंचा है, और पानी जब भी बारिश पड़ेगी या कोई भी पानी होगा वो आपके घर में घुसने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। इसलिए क्या करते हैं हम Plinth Beam की हाइट बढ़ा देते हैं। तो उसके नीचे Plinth Beam की हाइट बढ़ाने के लिए हम Plinth Beam तो इतना बड़ा नहीं कर सकते, मतलब उसकी हाइट इतनी ज्यादा करेंगे तो हमारा कॉस्ट बढ़ जाती है, Construction कॉस्ट, क्योंकि कंक्रीट वर्क ज्यादा महंगा है as compare to brick work. तो क्या होता है, हम नीचे ब्रिक वर्क कर देते हैं, उसके ऊपर करते हैं हम Plinth Beam, तो इससे हमारा हो जाता है। अगर बाई चांस देखो हमारा इधर तक पानी का लेवल यहां है और हम उससे कम से कम एक फुट तो ऊपर रखना ही रखना है Plinth Beam को, तो उसको क्या करते हैं हम नीचे कर देते हैं ब्रिक वर्क, उसके ऊपर करते हैं Plinth Beam, Plinth Beam. तो इससे क्या होगा, हमारा लेवल ऊंचा हो जाएगा और इसके ऊपर हमारा ब्रिक वर्क हो जाएगा और अंदर पानी घुसने के चांसेस काफी ज्यादा कम हो जाते हैं। ये मेनली किया जाता है इसलिए ब्रिक वर्क। और अगर आप Plinth Beam ब्रिक वर्क नहीं करोगे कोई दिक्कत नहीं है, नीचे क्या करो, मतलब लगा लो एक टाइप का प्लम कंक्रीट ही हो गया। जब भी आप कंक्रीट करो अंदर उसके प्लम्स जो अच्छे क्वालिटी का स्टोन होता है वो भर के उसके साथ कंक्रीटिंग कर दो, उसके ऊपर अच्छा मतलब एक फुट का आप Plinth Beam का कंक्रीट कर दो तो वो बेटर है, ठीक है। ये हो गया नेक्स्ट चीज। अभी जैसे मैंने उसकी बात की थी स्टील की कि हमें कौन सा डाया का यूज करना है, तो अगर मैं सेक्शन दिखाऊं आपको, ये Plinth Beam की सेक्शन हो गई हमारी, ये जो दो आपने ऊपर बार प्रोवाइड करने हैं, ये बारह डाया का करने हैं प्रोवाइड, नीचे आपको प्रोवाइड करना है सोलह डाया, सोलह डाया का। तो ये आपको स्टील प्रोवाइड करना है Plinth Beam में। और अगर मैं प्रेफर करूं कौन से कंपनी का आपको यूज करना है इसमें, तो टाटा टिस्कॉन करो या कामधेनु स्टील। बाकी जो अवेलेबल है वो भी आप उसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह, प्रॉपर्टीज वगैरह पढ़ सकते हो और उसके बाद उसको प्रोवाइड कर सकते हो। और जैसे मैंने ग्रेड की बात की थी, एम ट्वेंटी ग्रेड आपको यूज करना है, जिसकी रेशो रहती है वन रेशो डेढ़ तीन। ये हो गया सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट। ये हो गया Plinth Beam का हमारा फंक्शन। और देखो Plinth Beam क्या करता है, देखो अगर ये मैं एक प्लान बनाऊं, यहाँ प्लान देखो आप, ये Plinth Beam हो गया हमारा चारों तरफ, ठीक है, Plinth Beam आ गया। Plinth Beam क्या करता है, अगर नीचे बाई चांस सॉइल में सेटलमेंट भी होगी, सेटलमेंट इन द सेंस अगर मिट्टी में कोई कहीं से पानी घुस गया, ठीक है, पानी घुस गया तो नीचे मिट्टी इरोड होके मतलब एक होल सा बन जाएगा। और अगर आपने Plinth Beam प्रोवाइड नहीं किया होगा तो उस जगह की दीवार थोड़ी नीचे डाउन बैठेगी और क्या होगा, आपकी दीवार में ऐसा क्रैक आपको दिखेगा, मतलब ऐसा क्रैक पूरी ब्रिक वर्क हुई है, आपने देखा होगा आपके घर में ऐसा क्रैक दिखेगा या नीचे से छोटा सा क्रैक दिखेगा। ये किसके कारण हुआ होता है? ये हुआ होता है मतलब अगर आपने Plinth Beam प्रोवाइड नहीं किया है तो नीचे सेटलमेंट होगी तो दीवार में क्रैक आएगा। अगर आपने Plinth Beam की मतलब डेप्थ प्रॉपर वे से नहीं दी है या उसमें स्टील प्रॉपर वे से नहीं डाला है तब भी आपको दीवारों में क्रैक्स दिखेगा। तो बहुत ज्यादा अहमियत होती है Plinth Beam की। तो उसी पे आज का मेरा वीडियो था कि आपको Plinth Beam प्रोवाइड करना ही करना है जहां भी आप घर की कंस्ट्रक्शन करो, और उसकी डेप्थ मतलब 400 mm आपको रखनी ही रखनी है, या डेढ़ फुट ले लो, आपको इतनी उसकी डेप्थ रखनी है। यही कंक्रीट यूज करना है जो मैं बोल रहा हूँ, मिनिमम ग्रेड, ज्यादा कर सकते हो आप। कौन सा स्टील यूज करना है, कितना डाया का करना है, ये चीज और जो भी बेसिक चीजें थी वो मैं इस वीडियो में क्लियर कर दी है। और इसके रिलेटेड अगर आपको और ज्यादा जानना है, प्लेलिस्ट, काफी प्लेलिस्ट है इस पे House construction Basic पे, आप जाके पढ़ सकते हो Plinth Beam के बारे में। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, मतलब Plinth Beam हम क्यों प्रोवाइड करते हैं और इसके बारे में सब चीजें। तो गाइस अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो जरूर लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, और जितना सेफ रह सको कोरोना वायरस से सेफ रहो, घर पे बैठ के काम करो। तो गाइस थैंक यू।